तो 2016 में जो बिहार सिविल कोर्ट का एग्ज़ाम हुआ था उसमें समास से जो है चार प्रश्न पूछे गए थे। दो शिफ्टों में एग्ज़ाम हुआ था, दो दिन एग्ज़ाम हुआ था और उसमें जो है चार से पाँच क्वेश्चन समास से ही पूछे गए थे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको समास को पहचानने के लिए बेस्ट ट्रिक बताने वाला हूँ, तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है आपको समास को पहचानने के लिए शॉर्ट ट्रिक बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप समास की परिभाषा देख लीजिए। ऐसे तो एग्जाम में समास की परिभाषा पूछता नहीं है, लेकिन आपको जानना जरूरी है कि दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनाया गया सार्थक शब्द समास कहलाता है। जैसे यहाँ पर हो गया आपका प्रतिदिन, तो प्रतिदिन में कितने जो है शब्द मिले हैं, एक प्रति मिला है और प्लस दिन मिला है, तो बना प्रतिदिन। तो इसी को कहा जाता है समास। ठीक है फ्रेंड्स, अब समास के भेद देख लेते हैं, उसके बाद इसको पहचानने का आपको मैं शॉर्ट ट्रिक दिखाऊंगा और जितने भी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे समास से उसको जो है आज इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो देखिए, समास के जो है छः मुख्य रूप से भेद होते हैं। पहला जो है अव्ययी भाव समास, दूसरा तत्पुरुष समास, तीसरा कर्मधारय समास, चौथा द्विगु समास, पांचवा द्वंद्व समास और छठा बहुव्रीहि समास। अब चलिए इसको पहचानने का बेस्ट ट्रिक देख लेते हैं। एक एक करके सारे जो है मुख्य रूप से भेद को हम लोग सीखेंगे। देखिए, पहला जो है अव्ययी भाव समास, तो इसको पहचानने का शॉर्ट ट्रिक क्या है। तो देखिए, किसी भी शब्द के आगे अगर अनु, आ, भर, यथा, यावत, हर, प्रति आदि रहे और देखिए जहाँ एक ही शब्द बार बार आवृत्ति हो, जैसे में रातों रात, बार बार, तो ये क्या हो रही है, एक ही शब्द की जो है बार बार पुनरावृत्ति हो रही है, तो वह जो है अव्ययीभाव समास होगा। और नहीं तो जिसमें जो है पहला शब्द अनु हो, आ हो, भर हो, यथा हो, हर हो, प्रति हो रहे, तो ये जो है कौन जो समास होंगे वह अव्ययीभाव समास होंगे। अब उदाहरण से समझ लेते हैं। देखिए उदाहरण में देखिए यहाँ पर जो है बोला गया है कि प्रतिदिन, तो प्रतिदिन मतलब प्रत्येक दिन। तो यहाँ पर देखिए ये जो कौन समास होगा, ये जो होगा अव्ययी भाव समास होगा। अब इसको कैसे पहचानेंगे, यहाँ पर प्रति लगा है और हमने आपको बताया है कि प्रति जिसमें लगा हो वह अव्ययी भाव होगा। रातों रात यानी कि यहाँ पर जो है बार बार जो है एक ही शब्द की बार बार आवृत्ति हो रही है, पुनरावृत्ति हो रही है। यहाँ पर देखिए बार बार। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको जो है एक कॉपी में नोट कर लीजिए इसको पहचानने का ट्रिक, काफ़ी महत्वपूर्ण ट्रिक है। ठीक है फ्रेंड्स, और इससे जो है क्वेश्चन जो पूछा गया था 2016 में, वह क्वेश्चन देखिए कितना जो है सरल से आप ट्रिक से पहचान सकते हैं।
यथाशक्ति में कौन सा समास है? यहाँ पर यथा लगा है और हमने ट्रिक में आपको बताया है कि जिस भी शब्द के आगे यथा यावत प्रति लगा हो वह कौन सा समास होगा? अव्ययी भाव समास होगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट अब इसका जो है देख लेते हैं। दूसरा नंबर जो है, दूसरे पर जो समास है वह है तत्पुरुष समास। अब इसको कैसे पहचानेंगे? तो देखिए सिंपल आसान तरीका, आपको कारक चिन्ह याद होना चाहिए। जैसे मैं कर्ता ने कर्म को करण से, ऐसे जो है कारक चिन्ह होते हैं उसको याद कर लेना चाहिए। और इन और ये जो है जिस समास में ये दोनों पदों के बीच कारक चिन्ह हो, जैसे ने हो, कर्ता ने कर्म को हो, तो उसको उसको जो है तत्पुरुष समास बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसको देखिए उदाहरण से आप समझ जाइएगा। यहाँ पर दिया है सूर्य का पुत्र, यहाँ पर क्या हो गया? कारक चिन्ह आ गया। सूर्य पुत्र जैसे है तो हम क्या कहेंगे इसको? सूर्य का पुत्र। जैसे यहाँ पर अगर राजकुमार होगा तो क्या बोलेंगे? राजा का कुमार, यानी कि राजा का बेटा। तो यहाँ पर का आ गया तो इसलिए जो कौन सा चिन्ह हो गया? कारक चिन्ह हो गया। और जब किसी चीज़ में, किसी भी वर्ड में कारक चिन्ह आएगा तो उसको जो है तत्पुरुष समास बोलेंगे। यहाँ पर धर्म ग्रंथ है तो धर्म ग्रंथ का क्या होगा? धर्म का ग्रंथ। तो अब तत्पुरुष समास से 2016 में कौन क्वेश्चन पूछे गए थे वो आपके स्क्रीन पर है। देखिए देश प्रेम में कौन सा समास है? देश प्रेम के मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स? देश से जो प्रेम करता है, देश से प्रेम करने वाला। तो यहाँ पर से आ रहा है, से कौन सा चिन्ह है? कारक चिन्ह है। तो जिसमें कारक चिन्ह हो वह कौन सा समास होगा? वह तत्पुरुष समास होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर तीसरा जो समास है वह है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास क्या होता है और इसको पहचानने का बेस्ट ट्रिक देखिए। देखिए समास विग्रह करने पर दोनों पदों के बीच है जो है जो है के समान और रूपी आदि आता है। यानी जब दो शब्दों को आप विग्रह करिएगा और उसके बीच में है जो है के समान और रूपी आदि आता है तो वह कौन सा समास होगा? वह होगा कर्मधारय समास। ठीक है, उदाहरण से इसको समझते हैं। यहाँ पर देखिए प्राण प्रिय, यानी कि जो प्राण के समान प्रिय हो, तो यहाँ पर के समान आ गया। ठीक है, तो ये जो कौन सा समास होगा? कर्मधारय समास होगा। अधमरा यानी आधा है जो मरा, तो यहाँ पर है जो आ गया, तो ये कौन सा समास होगा? कर्मधारय समास होगा। नीलकंठ, ये जो है कितने बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, नील है जो कंठ। ठीक है, तो ये जो कौन सा समास हुआ? आपका कर्मधारय समास हुआ। इतना बात आप समझ गए। और इससे जो क्वेश्चन पूछा था, यहाँ पर देखिए नील गाय में कौन सा समास है?
यानी कि नील गाय में बताना है कौन सा समास है। तो इसका इसका अगर हम विभक्त करें, विग्रह करें, तो नीला है जो गाय, ये जो होगा फ्रेंड्स नीला है जो गाय, तो उसको क्या बोलते हैं, नील गाय। तो ये कौन जा, कौन समास होगा, तो ये जो समास होगा वह होगा कर्मधारय समास। ठीक है फ्रेंड्स, अब जो बचा तीन समास, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।